Top ten questions per day अब रुकना नहीं है। डियर स्टूडेंट, आने वाले समय में जिनको भी एयरफोर्स का एग्ज़ाम देना है, नेवी का एग्ज़ाम देना है, एनडीए का एग्ज़ाम देना है, उनके लिए बहुत ही बढ़िया ये प्रैक्टिस चल रहा है। अगर आप इसकी कीमत नहीं समझेंगे तो आगे चल के आपको पछताना पड़ेगा, क्योंकि जब आपका एग्ज़ाम करीब आ जाता है तब आप जागते हैं और तब तक देर हो चुकी होती है। तो अभी से लगे रहिए, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस सीरीज़ को आप मत छोड़िए। आप देखेंगे कि जो पहली वीडियो आई थी उस पर ज़्यादातर बच्चों ने देखा, फिर दूसरी में थोड़े कम हो गए और अब हमें उम्मीद है कि तीसरी में कम होंगे, चौथी में और कम होंगे और पाँचवीं जाते जाते हमें ये सीरीज़ बंद करना पड़ेगा। तो आपके सहयोग बिना अगर आपको इसकी ज़रूरत नहीं होगी तो फिर हमें भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप आज देख रहे हैं तो आगे भी इसको कंटिन्यू देखा कीजिए, है ना। दस ही क्वेश्चन तो हैं, आप दस क्वेश्चन नहीं प्रैक्टिस करेंगे पर डे तो आप जो भी पढ़े हैं सब भूल जाएगा। और ये प्रैक्टिस से आपको इतना फ़ायदा होगा कि प्रैक्टिस करते करते आप जब मॉक टेस्ट सॉल्व करने बैठेंगे तो उसमें स्कोर ज़्यादा कर पाएंगे और एग्जाम में तो डेफिनेटली करेंगे। पहला क्वेश्चन वॉइस से है, बताइएगा यहाँ पर क्या सही होगा। लिखा हुआ है Kartik finally broke the high jump record. देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर आप देखेंगे ध्यान से तो देखिए यहाँ पर जो ये क्या, ये क्या है, सेंटेंस क्या है, कार्तिक फाइनली ब्रोक, है ना। तो यहाँ पर वाज तो नहीं होगा, है ना, वाज के साथ यहाँ पर ये नहीं होगा। आप देख सकते हैं ऑप्शन बी देखिएगा, इज दिया हुआ है ना, नहीं इज भी नहीं होगा, इज क्यों होगा, ये तो पास्ट में है ना। ऑप्शन सी देखिए, द ऑप्शन सी सही होगा dear student, the high jump record was finally broken by Kartik, है ना, broken by, option number C सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला बताइए क्या हो सकता है। यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक से क्वेश्चन है, our aim is to progress, our aim is to dash progress in the field of education. क्या सही होगा यहाँ पर? हमारा उद्देश्य है कि एजुकेशन के फील्ड में प्रोग्रेस करना। देखिए ऑप्शन ए जो है प्रोग्रेस यहाँ पर कंडक्ट नहीं होगा, कंडक्ट प्रोग्रेस नहीं होता है, हैव प्रोग्रेस भी नहीं होगा, सी सही होगा, मेक, ऑप्शन नंबर सी सही होगा, यानी तीसरा सही होगा, मेक प्रोग्रेस होगा। क्या होगा? Make progress. Our aim is to make progress, option number C is right here. आगे बढ़ते हैं, है ना, तीसरे की तरफ बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट। यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है, नीदर, कभी-कभी नीदर या नाइदर दोनों पढ़ते हैं, तो neither his father nor his brother is at home. अब बताइए इसमें क्या गलती है। देखिए जब सेंटेंस नाइदर नॉर से जुड़ा होता है तो जो भी हेल्पिंग वर्ब आती है ना वो अपने पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार आती है। तो पास में क्या है, ब्रदर्स है, तो ब्रदर्स के अनुसार इज नहीं बल्कि क्या होना चाहिए, आर होना चाहिए। ये प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए है, ज़रूर इसको आप डेली देखा करें, है ना। तो क्या होगा यहाँ पर, आर, अ, होगा, आर एट होम होगा, है ना। इज एट होम नहीं होगा बल्कि क्या होगा, आर एट होम होगा। आगे बढ़ते हैं, ईडियम है देखिए जिसमें अंडरलाइन की गई है, इसका अर्थ बताना है आपको। अंडर द वेदर, देखिए अंडर द वेदर का मतलब जनरली आपको पता है कि बीइंग सिक यानी कि बीमार होना। अंडर द वेदर का मतलब क्या होता है, बीमार होना। ऑप्शन नंबर सी होगा बीइंग सिक। इसमें कोई ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं है, बहुत ही आसान है, जनरली लोग बोलते हैं। अच्छा पांचवा बताइए, after the workout I am out of, बताइए अब इसको देखिए क्या पढ़ेंगे, इसमें समस्या है। इसको ब्रीद पढ़ते हैं, ब्रेथ नहीं पढ़ते हैं, ब्रीद पढ़ते हैं। और देखिए ये जो ऑफ है ना, तो ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या चाहिए, नाउन चाहिए। लेकिन जो ब्रीद है ना वो वर्ब है, इसका जो नाउन होता है उसको ब्रेथ बोलते हैं। नाउन को क्या बोलते हैं, ब्रेथ। तो यहाँ पर ई नहीं रहेगा, नाउन जो होता है B R E A T H, breath है ना। तो यहाँ पर प्रीपोजिशन के बाद नाउन चाहिए तो आउट ऑफ ब्रेथ होगा, ब्रीद नहीं होगा। यहाँ पर ये वाला हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा, है ना, आउट ऑफ ब्रेथ, ठीक है, ब्रेथ। यहाँ पर नाउन होना चाहिए क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद क्या चाहिए, नाउन चाहिए, और ये क्या है, वर्ब है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना बाथ, बाथ मतलब होता है स्नान जो कि नाउन है, और बेद मतलब होता है स्नान करना जो कि वर्ब है। आगे बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट, बताइए छठा नंबर में क्या होगा, स्पॉटिंग द एरर से क्वेश्चन है। ही डिडंट न्यू, ये बताइए बहुत ही ईजी है, इसको बताने की कोई भी ज़रूरत नहीं है हमारे हिसाब से। क्या होना चाहिए, देखिए डिडंट न्यू है ना, तो आपको पता है कि डिड के साथ क्या लगता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है, तो न्यू नहीं बल्कि नो होगा, ऑप्शन ए सही है। डिडंट न्यू नहीं बल्कि यहाँ पर डिडंट नो होगा ना, के एन ओ डब्ल्यू नो। क्योंकि ये डिड है तो डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म आता है, एक ये भी रीजन है। दूसरा ये कि ये खुद पास्ट है डिड, और उसके बाद न्यू भी पास्ट है, तो दोनों एक पास्ट एक साथ नहीं होंगे। आ, ये तो खैर दूसरा सिस्टम हो गया याद करने का, लेकिन सिंपल सा जो आपको याद है, मैंने एक्स्ट्रा बताया, लेकिन जो आपको याद है वो ये याद है कि डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वॉइस बताइए, the mountains must not be littered. देखिए लिटर्ड का मतलब होता है क्या करना, गंदा करना, बाय द क्लाइंबर्स।
यहाँ पर बताइए क्या सही होगा। देखिए बी वाला गलत होगा, जब मस्ट है तो मस्ट ही रखेंगे, नीड नहीं रखेंगे, है ना। मस्ट है तो मस्ट ही रखेंगे, नीड नहीं रखेंगे। ये भी तीसरा जो है ये मे भी नहीं होगा। और climber must not litter the mountain, option number D must के साथ वी थ्री नहीं होगा, ये गलत है, है ना, क्योंकि यहाँ पर सेंटेंस पैसिव में है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही होगा, the climbers must not litter the mountains. Option A is right here student, option number A सही है। आगे बढ़ते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा नरेशन से है, लेकिन आप इसको सही करेंगे तुरंत तुरंत तत्काल। चलिए फटाफट। The officer the officer order his juniors to stay back in the office till eight o'clock that day. जैसे ही that day आपने देखा तो अब आपको सोचना है कि that day कब चेंज होता है, टू डे रहेगा तभी तो that day change होगा। ये इनडायरेक्ट है, डायरेक्ट में टू डे होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर तीसरा में ये देखिए that day दिया हुआ है, ये तो पहले ही हटा दीजिए इसको, फटाफट हटा दीजिए इसको। ऑप्शन नंबर सी देखिए that day दिया है ना, इसको हटा दीजिए। ऑप्शन नंबर बी क्या है, ऑर्डर। देखिए ऑर्डर नहीं होगा, क्यों ऑर्डर, ये देखिए सजेशन दिया, जबकि यहाँ पर क्या है ऑर्डर है तो सजेशन की सजेशन नहीं होगा, ठीक है। रिक्वेस्ट भी नहीं करेगा क्योंकि ऑर्डर कर रहा है, ऑर्डर प्रश्न में देखिए ऑर्डर है तो रिक्वेस्ट क्यों करेगा, उधर ऑर्डर करेगा इधर रिक्वेस्ट करेगा नहीं। ऑप्शन ए सही होगा, option A is right here dear student. बाकी के तीनों गलत हैं तो डेफिनेटली ए सही होगा। अगला बताइए नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन आपके सामने स्पॉटिंग द एरर से। A lot many people do not agree with me, बहुत ही ईजी है, बताइए। सिंपल सा है, देखिए अ लॉट मेनी एक साथ नहीं होगा, दोनों का मतलब एक ही है, अ लॉट कहें या मेनी कहें तो अ लॉट ऑफ पीपल होगा, अ लॉट मेनी नहीं, सुपरफ्लुअस हो गया, दोनों एक साथ नहीं होंगे, दोनों एक साथ नहीं होंगे, ठीक है। अ लॉट मेनी नहीं, अ लॉट ऑफ पीपल कह सकते हैं या मेनी पीपल कह सकते हैं, दोनों एक साथ नहीं होंगे। टेंथ नंबर का बताइए फटाफट। Our kitten was bite by the dog. अब देखिए बाइट जो है, बाइट का मतलब क्या होता है, काटना, है ना, और इसका सेकेंड फॉर्म बीट और थर्ड फॉर्म बीटेन। एक होता है बीट मतलब पीटना होता है, B E A T, beat मतलब पीटना, बीट बीट बीटेन और बाइट बाइट बाइटेन। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यही गलत है क्योंकि वाज है ना, ये सेंटेंस पैसिव वॉइस में कह रहा है कि हमारे किटेन को डाग के द्वारा काटा गया, हमारे किटेन को डाग के द्वारा काटा गया, तो पैसिव वॉइस है तो वाज के साथ थर्ड फॉर्म लगेगा, वाज के साथ क्या लगेगा, थर्ड फॉर्म, तो यहाँ पर बीटेन होगा, है ना। तो ये एरर था। तो ये 10 क्वेश्चन उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लोगों से सब्सक्राइब करवाइए, इतना कर सकते हैं आप मेरे लिए। बाकी चीज़ों के लिए आप Instagram पे हमें द Sudheer Pandey सर्च करके फॉलो करें, वहाँ पर लाइव आएंगे तो कुछ बातें होंगी फेज सेकंड के बारे में और आ-, आगे की चीज़ों के बारे में। जैसे जैसे आपके क्वेश्चन होंगे वैसे हमारे जवाब होंगे। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वन्देमातरम।